Composition tax payers अगर आप जीएसटी रिटर्न फाइल करना चाहते हैं तो आपको पहले सबसे पहले बता देती हूँ कि thirtieth April 2024 last date है for the financial year 23-24 का Annual return. तो अगर आप जीएसटी रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो ये याद रखिए कि आपको थर्टीएथ April से पहले फाइल करना है। चलिए देखते हैं कैसे भरना है। लॉगिन करने के बाद सर्विसेज में, रिटर्न्स में Annual return पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे आपको फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करना है। फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। Annual return GSTR 4 दिख रहा है, आपको प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करना है। वैसे आप ऑफलाइन प्रिपेयर करके जेएसएन भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे ऑनलाइन फाइलिंग देख रहे हैं कैसे करते हैं। तो आप प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक कर लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे आपका aggregate turnover of previous financial year enter करना है। आपका जितना टर्नओवर है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में वो आप एंटर कर दीजिए और यहाँ पे आप उसको सेव कर दीजिए। फिर आपको यहाँ से आपको जो एप्लीकेबल है वो टेबल सिलेक्ट करने होंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे four A, four B, four C, four D, five, six, seven and eight इतने टेबल्स हैं। आपको इसमें से जो भी एप्लीकेबल होंगे वो आपको सिलेक्ट करने होंगे। सबसे पहले है फोर ए। फोर ए में आपको परचेज की डिटेल डालनी है जो आपने रजिस्टर्ड सप्लायर से परचेज की हुई है। फोर बी में भी आपको परचेज की ही डिटेल डालनी है जो आपने रजिस्टर्ड सप्लायर से परचेज की है, जिसमें reverse charge एप्लीकेबल है। फोर सी में भी आपको परचेज की डिटेल डालनी है जो आपने अनरजिस्टर्ड सप्लायर से परचेज की है। फोर डी में आपको इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज की डिटेल डालनी है, मतलब आपकी सारी परचेज की डिटेल वहां पे होगी वो आपको। और आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि चार टाइप के आपके परचेज हो सकते हैं। इनमें से जो भी आपको एप्लीकेबल है आप टिक कर लीजिए, आपको सिलेक्ट करने होते हैं। आपको जो टेबल एप्लीकेबल है वो टेबल नंबर फाइव में आपकी जितनी सी एम पी एट में आपने जो भी पेमेंट वगैरह किए हुए हैं वो सब आपको यहाँ पे शो होगी। फिर टेबल नंबर सिक्स में आपको टैक्स रेट वाइज आपकी डिटेल सबमिट करनी है सप्लाईज की और इनवर्ड सप्लाई की। टेबल नंबर सेवन में आपका T D S T C S जितना क्रेडिट रिसीव हुआ है वो दिखेगा। और टेबल नंबर एट में आपको फाइनली टैक्स पे करना होता है अगर आपको जीएसटी पेमेंट कुछ लाइबिलिटी आ रही है तो। सो, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि आपके सामने ये सारी टेबल्स आ जाएगी। अभी आपको ये सारे टेबल सिलेक्ट करने हैं और फिर आपको आगे जाके इसमें डिटेल्स फिल करनी होगी। और table number four A, four B, four C, four D और टेबल नंबर सिक्स, ये सारे टेबल्स आपको फिल करने होंगे, आपको उसमें डिटेल्स डालनी होगी। जबकि टेबल नंबर फाइव और टेबल नंबर सेवन ऑटो ड्राफ्टेड होगा, वो आपको वहां से सारी डिटेल्स अपने आप दिखेगी। अब ये जो सारी डिटेल्स आपको फिल करनी है, आपको one by one table select करते जाने हैं और वहां पे डिटेल्स आपको फिल करती जानी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टेबल सिलेक्ट करके inward supply from registered supplier other than reverse charge tax payer to report वहां पे लिखा भी है। टेबल नंबर फोर ए में आपने रजिस्टर्ड पर्सन से जो परचेज किया है उसकी डिटेल डालनी है, राइट। तो आपको उसका जीएसटी नंबर ऐड करना है और फिर आपको उसका नाम और प्लेस ऑफ सप्लाई अपने आप यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगी, ऑटो रिफ्लेक्ट हो जाती है वो। और फिर आपको आइटम डिटेल डालनी है, टैक्सेबल वैल्यू, उसका रेट और उसके अमाउंट ऑफ टैक्सेस, और फिर सेव कर देना है।
वैसे ही आप जितने भी इनवॉइसेस इसमें ऐड करना चाहो आप ऐड कर सकते हैं। चार से पाँच इनवॉइसेस हो गए तो आप मैन्युअली भी एंटर कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा इनवॉइसेस है तो जैसे मैंने बताया कि आप जेसन भी अपलोड कर सकते हैं। सो टेबल फोर ए में सारे इनवॉइसेस की डिटेल्स डालने के बाद आपको इस तरह से कुछ ये इनवॉइसेस दिखेंगे, जहाँ पे अगर आप चाहो तो एक्शंस ले सकते हैं, उसको एडिट करना चाहो तो एडिट भी कर सकते हैं, या फिर अगर उसको डिलीट करना चाहो तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ से आपको एडिटिंग के ऑप्शन मिल जाते हैं। अब देखते हैं टेबल फोर बी में आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है टेबल फोर बी। ये ऐसी सप्लाईज है, ऐसी परचेस है जिसमें reverse charge एप्लीकेबल है, तो आपको यहाँ पे उसका जीएसटी नंबर डालना है और उसका नाम और प्लेस ऑफ सप्लाई, जैसे बोला मैंने कि ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा। आपको सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू और रेट ऑफ tax डालना है, amount of tax auto calculate हो जाएगा और उसको सेव कर दीजिए। सो टेबल फोर बी की डिटेल्स डालने के बाद आपको स्क्रीन पे यहाँ पे टेबल फोर बी की डिटेल्स दिख जाएगी, जिसमें से आप जो चाहो एक्शन ले सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा टेबल नंबर सी, जिसमें आपको inward supply from unregistered supplier enter करनी होती है। तो यहाँ से आप टेबल सिलेक्ट कर लीजिए, टेबल नंबर फोर सी, और फिर आप उसमें डिटेल एंटर कर सकते हैं। आपको उसमें आपके सप्लायर का पैन लिखना होता है, जीएसटी नहीं होगा तो क्योंकि ये अनरजिस्टर्ड सप्लायर से आपने परचेस किया हुआ है तो उसका जीएसटी नहीं होगा, तो आपको पैन एंटर करना है, उसका नाम डालिए, प्लेस ऑफ सप्लाई, फिर ये आपका इंट्रा स्टेट है कि इंटर स्टेट सप्लाई है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, और फिर टैक्सेबल वैल्यू लिख दीजिए, उसका टैक्स रेट ले लीजिए, सिलेक्ट कर लीजिए, और तो amount of tax auto calculate हो जाएगा और फिर आप उसको सेव पे क्लिक करके सेव कर दीजिए। तो इस तरह से आपको टेबल नंबर फोर सी में अनरजिस्टर्ड सप्लायर से आपने जितनी परचेज की है वो सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी, आप उसको एडिट या डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट है अपना table number four D. Four D मतलब इंपोर्ट ऑफ सर्विस, आपने इंपोर्ट किया है तो उसकी डिटेल यहाँ पे डालनी है। Place of supply, name of state, जहाँ जिस स्टेट में आपने इंपोर्ट किया वो ऑटो, क्योंकि आपके जीएसटी नंबर से ही ये ऑटो सिलेक्टेड होगा। फिर आपको सिर्फ टैक्सेबल वैल्यू और उसका रेट एंटर करना है, टैक्स ऑटो कैलकुलेट होगा और फिर उसको सेव कर दीजिए। तो डिटेल सेव करने के बाद आपको यहाँ पे डिटेल शो होगी, आप उसको एडिट या डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट टेबल है आपका टेबल नंबर फाइव सी एम पी एट, जो मैंने बोला था कि वो ऑटो पॉपुलेट होके आएगा। आपने जो ऑलरेडी सी एम पी एट से फाइल किए हुए हैं और उसके बेस पे आपको यहाँ सारी डिटेल्स ऑटो पॉपुलेट होगी। तो आप देख सकते हैं कि उसमें सबसे पहले आउटवर्ड सप्लाईज होता है और ये एग्जाम सप्लाईज इंक्लूडेड होता है इसमें। Inward supplies attracting reverse charge including import of service, तो क्योंकि उसमें आपको टैक्स पे करना होता है इसलिए आपको वो भी यहाँ पे ऐड होगा। टैक्सेस पेड, आपने जितने सी एम पी एट में टैक्सेस पे किए हुए उसके टोटल अमाउंट आपको यहाँ पे दिख जाएगी, और इंटरेस्ट अगर कुछ पे किया होगा तो वो भी यहाँ पे ऑटो पॉपुलेट होता है। तो आपको ये थरोली चेक कर लेना है कि करेक्ट है कि नहीं, आपकी सारी डिटेल्स इसमें जो ऑटो पॉपुलेट हो रही है वो करेक्ट है कि नहीं है। और फिर नेक्स्ट टेबल अपना table number six, tax rate wise outward और Inward सप्लाईज जो आपको फिल करनी है। तो यहाँ पे आपको टैक्स रेट वाइज डिटेल डालनी है। जैसे कि आपको पता है कि आपको Composition tax पेयर्स को ये रेट्स एप्लीकेबल होते हैं वन टू five and six. So आपके जो भी रेट्स है उसमें जितनी आपकी टैक्सेबल वैल्यूज है वो आप डाल दीजिए। आपका tax, central tax, sales tax जो भी एप्लीकेबल होगा वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा और आपको फिर उसको सेव करना है। और फिर फाइनली आपका टेबल नंबर सेवन जिसमें आपने कुछ टीडीएस या टीसीएस का क्रेडिट रिसीव किया होगा तो वो ऑटो पॉपुलेट होके दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे दिख रहा है। इस तरह से आपको टीडीएस या टीसीएस की डिटेल आपको मिल जाएगी यहाँ से। फिर आपको GSTR-4 प्रीव्यू कर देना है और फिर यहाँ पे आपको कंप्यूट लायबिलिटीज पे क्लिक करना है। और फिर आप जैसे ही रिफ्रेश बटन क्लिक करेंगे तो नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू फाइल का। प्रोसीड टू फाइल पे क्लिक करेंगे तो ये वार्निंग मैसेज आएगा, उसको सिंपली आप ओके कर दीजिए। अगर आपने कोई लाइबिलिटी शो की ही नहीं है टेबल सिक्स में, या फिर जितनी आपने सी एम पी एट में आपकी लाइबिलिटी शो हो रही है उससे आपकी टेन परसेंट या वन थाउजेंड से कम है, तो आपको ये मैसेज शो हो सकता है। तो आपको सिर्फ ओके करना है इसको। फिर आपको यहाँ पे प्रीव्यू शो करेगा, आप प्रीव्यू देख के फिर फाइनली लास्ट में आप यहाँ पे कंटिन्यू टू फाइल पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कंटिन्यू करेंगे कैश लेजर बैलेंस आपको शो करेगी। आप ये कैश लेजर बैलेंस आपको दिखेगा नीचे आपको सेम पेज पे। तो आपको यहाँ पे tax amount as per table six जो भी अवेलेबल एप्लीकेबल होगा, पेएबल होगा ऑन reverse charge या अदर देन reverse charge वो शो करेगा। साथ में आपने जितना tax already C M P eight में भर दिया है वो यहाँ पे शो करेगा। उसको राइट हैंड साइड स्क्रॉल करेंगे कि आपका कितना amount balance amount tax payable है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। उसमें से कितना इंटरेस्ट पेएबल है, कुछ लेट फीस एप्लीकेबल होगी तो वो यहाँ शो करेगी। और आपको जितना एडिशनल कैश रिक्वायरमेंट है, मतलब कि जितना बैलेंस टैक्स आपको पे करना है अभी, वो यहाँ पे शो करेगा। तो आप यहाँ पे क्रिएट चलान पे क्लिक करके कर दीजिए अमाउंट। क्रिएट चलान करेंगे तो आपके सामने ये चलान की डिटेल्स जनरेट हो जाएगी, कितना टैक्स आपको एप्लीकेबल है। फिर आपको नीचे यहाँ पे सिलेक्ट करना है आप कौन से मोड से पेमेंट करना चाहते हैं और फिर जनरेट चलान पे आप क्लिक कर लीजिए। चलान जनरेट हो जाएगा। आपको यहाँ पे नीचे मोड ऑफ पेमेंट सिलेक्ट कर लेना है। आप preferred bank, net banking, BHIM UPI जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं। और फिर आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है मेक पेमेंट पे। पेमेंट करने के बाद आपको वापस यहाँ पे ही ये स्क्रीन लेके आएगी। एडिशनल कैश रिक्वायर्ड में जीरो हो गई है क्योंकि आपने पेमेंट कर दिया है, राइट। आपको डाउनलोड कर सकते हैं आपका GSTR-4 की पीडीएफ, या फिर आप उसको एक्सेल में भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपको ये ऑप्शन मिल जाते हैं। सो अब आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन देना है। ऑथोराइज सिग्नेटरी सिलेक्ट करके आपको फाइल GSTR-4 पे क्लिक करना है। ये एक वार्निंग मैसेज आपको आएगा, येस करना है और यहाँ पे सिलेक्ट करना है whether to file with DSC और ईवीसी। आप अपने चॉइस से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम तो मोस्टली ईवी से फाइल करते हैं, ईवीसी से ही फाइल करते हैं। तो इस तरह से आप अपना GSTR-4 file कर सकते हैं। सिंपल है, बहुत ही इजी है। लेकिन एक चीज़ की बहुत ध्यान रखिए आप कि आप जब भी पेमेंट करते हैं तो उसके पहले आपको जहाँ पे ऑप्शन मिलता है डाउनलोड करने का एक्सेल फॉर्मेट में GSTR-4, वो डाउनलोड करके आपके परचेसेस के साथ उसको ज़रूर रिकनसाइल कीजिए और आपके डेटा रिकनसाइल करने के बाद ही टैक्स का पेमेंट करके फाइल कीजिए। और अगर आपको कुछ डिस्क्रिपेंसी इसमें दिखती है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं, इसीलिए रिकंसिलिएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे भी आप फोर ए फोर बी का डेटा डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आपको कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप ऑप्शन मिल रहा है, वैसे पहले भी आपको एक ऑप्शन मिला है, वहाँ पे आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। आप जब रिटर्न फाइल करते हैं उसी प्रोसेस के दौरान आपको फोर ए और फोर बी का डेटा डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है इन एक्सेल, ठीक है। तो आप जरूर से डाउनलोड कीजिए और उसको रिकंसाइल कीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लोगों तक शेयर करें ताकि वो भी थर्टीथ अप्रैल से पहले अपना GSTR-4 अपने आप खुद फाइल कर सके। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। GSTR 3B और आर वन कैसे फाइल होते हैं उसके भी डिटेल वीडियो की लिंक मेरे चैनल पे है, प्लस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसकी वीडियो की लिंक प्रोवाइड कर रही हूँ।